बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकुम दोस्तों, उम्मित करती हूँ कि आप सब खेरियत से होंगे और अलहमदिलिल्ला से मैं भी ठीक ठाक हूँ कल मैंने इस केक को बेक करने की वीडियो आपके साथ शेर की है और इसकी हमने आइसिंग वगेरा भी करना उस वीडियो में डिटेल में बताया है और बहुत सारे केक बेकिंग रिलेटेड और आइसिंग रिलेटेड वीडियो भी अपलोड किये हुए हैं केक स्पोंज की एक अलग ही प्लेलिस्ट भी है और आइसिंग टेकनिक की भी है जिसमें हमने पैनेपल केक की स्टॉबेरी केक की और चॉकलेट केक की इस तरीके से वीडियो भी आपके साथ शेयर की गई है और यह देखिए बहुत ही आसानी से हमने थ्रेट से कट करना भी बत चालू था तो उसी में मैंने इसे कटिंग कर लिया था और कटिंग करने के लिए मैंने केक पर प्लस का साइन बना लिया था और फिर यह देखिए इस तरीके से यह पीस और उस से वो पीस कट कर लिया है और इसे सिफ हमें जहां से कट किया है उसी के अपोसिट डिरेक्शन म मैं पहले इस केक बोट को क्रीम से कवर कर रही हूं थोड़ा से याने केक हमारा जगा से ही ले नहीं इस तरीके से दूसरे केक बोट पर हम केक को ट्रांसफर करते हैं तो जरूरी है कि इस तरीके से बेस पर क्रीम लगाई जाए यहां पर आप यह इस पार पर भी हमें पहले क् बेकिंँ साथ हमें और देल में आहें तो बना कर लिया एक धिर गंटे में केक तो बना लेते हैं और इसे क्रीम को बना रही थी तो जब यहां पर वाणने के लिए और फिर यहां पर भी क्रीम को फिल करेंगे और यह केक का वेट है ना बहुत दिनों बात ओवरवेट हो गया था ओवरवेट यहने बहुत ही ओवर हो गया था पर मुझे यहां पर इस केक की डिजाइन देखनी थी बना कर क्योंकि मैंने vintage cake की design अभी तक बनाई नहीं थी तो पहले तो मैंने round cake बना लिया था फिर सोचा कुछ try करते हैं और इसको मैंने live में भी cover किया है और एक डर भी लग रहा था कि हम cake तो अच्छे से बना लेती हूं मैं पर जब live में थी तो एक डर लग रहा था कि मैंने यह design को final किया अब क्या होगा किस तरीके से होगा पर आप आगे देख पाएंगे के कितना प्यारा और पुपसूरत बनकर ready हो गया है वह भी हमने जितनी cream beat की थी उसी में मैंने थोड़ा थोड़ा करके इसे cake बनाया है और यह cake भी लेडी के birthday पर था तो मैंने सोचा चलो pink color का बना लेती हूं और फिर एक दो comment आये क्या pink color का cake बना रहे हो जब live में ऐसा comment आया तो फिर मेरे को एक दर लग रहा था कि मैं क्या कर रही हूं अच्छा तो cake बन बन जाएगा live को off कर दूँ यह सब भी सवाल मुझे चल मेरे दिमाग में चल रहे थे पर मैंने कहा नहीं अभी हम तो try ही करेंगे कि यह cake कैसे बनता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पहले थोड़ी सी pink color की cream बना ली है यहाँ पर liquid pink color को add किया था यहाँ पर कोई part मुझे disturb कर रहे थे उसे भी मैंने cut करना बताया है तो अब यहाँ पर देख सकते हैं यह इस तरीके से scrapper लिया है मैंने आप यहाँ पर आपके पास अगर card हो तो card का इस्तिमाल कर सकते हैं या किसी भी पुराने ATM का x-ray sheet का मैंने एक वीडियो में बहुत दो तीन वीडियो बनाया है जिसमें बीना turn table के भी cake कैसे बनाये यह बताया है तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने थोड़ा सा part कट करके निकाला है वो मुझे बहुत दिस्टप कर रहा था और hardship का जब भी cake बनाती हूं तो इस तरीके से मुझे इस तरीके से part दिस्टप करते हैं और मैं आपको हमेशा बताती हूं क्यूंकि अगर मुझे करते हैं तो ऐसा लगता है कि लोगों को भी करते होंगे जो मेरी वीडियो देख रहे हैं उनको यह न लगए कि इनकी किस तरीके से फिनिशिंग आती है तो यहां पर देख सकते हैं यह फिनिशिंग मुझे बहुत डिस्टप कर रही थी और मैंने उसे लाइव में ही कवर किया यह मैंने जो चॉकलेट के अपलोड किया है ना उससे पहले बनाया था और बहुत अच्छा लगा मुझे मैंने पहले एक दो बार जो वीडियो बना ही उसमें भी मैं लाइव गई थी पर फिनिशिंग की वीडियो मैंने लाइव में नहीं दी ती डर लग रहा था मुझे पर कोई बत नहीं अभी confidence और बढ़ गया है लाइव में आकने के बाद तो यहां पर यह देखिए अभी यह केक को फिनिशिंग मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी पर जो भी हमने डिजाइन की उसमें तो फिनिशिंग हमारी नजर ही नहीं आ रही थी तो मैंने सोचा चलो होई नहीं हब हम फिनिशिंग को start ही कर लेते हैं यहांपर इस तरीके से मैंने रैखिए पैलेट को गरम पानी में डीप करके इस तरीके से अच्छे से से फिनिशिंग देने की कोशिश की है पर यहाँ पर कुछ पार्ट्स या नजर ही आ रहे थे पर कोई बात नहीं मैंने उसे कवर करने की कोशिश की है पर जितना करती थी उतने ज़्यादा ही कहीं और से नजर आ रहा था इतना बताने का मकसद यह है कि एक बार में कभी भी फिनिशिंग नहीं आती है और मैं यह हाट शेप अभी बहुत दिनों बात पर रही हूं तो तोड़ी दिस्टरबंस मुझे भी हो रही है राउंड शेप का जो केक होता है उसमें तो पांस से चे मेड में ही अच्छे से फाइनल फिनिशिंग हो जाती है अब यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कपड़े को यानि रुमाल को भीगा कर लिया है और इस तरीके से मैं पोच रही हूं जिससे हमारा पहले ही बोट क्लीन हो जाए और अब यहाँ पर मैं आपको बताती हूं कि मैंने कौन-कौन से नोजल लिये मैंने निकाले तो चार-पांच थे पर मेरा काम एक ही नोजल से हो गया क्यूंकि यह केक भी छोटा ही था तो यहाँ पर मैंने दो पाइपिंग लिए है और एक में यह नूर का 7 नंबर का नोज बर दिया है और एक में नूर का 11 नंबर नोजल जो रोज नोजल होता है और इससे अभी हम इस तरीके से हम फ्रील निकालेंगे और कुछ मैंने पहले भी इसमें का एक केक बनाया था जिसमें रेट्टेंगल केक बनाया था और तभी वेंटेज के कहते हैं यह मुझे नहीं पता था और उस पर हमने एक डॉल भी बनाई थी तो वो भी वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी यहां पर आप देख सकते हैं जो मोटा वाला पार्ट है वो हमें उपर रखना है और छोटा वाला जो पार्ट होता है वो नीचे की तरफ रखना है तो फ्रील हमारी सही स बन जाएगी यह देखिए तो यहां पर जो फ्रील बनाई है मैंने तो वो बहुत ही नजदीग नजदीग बनाई है यह मुझे थोड़ी दूर दूर करनी चाहिए थी पर कोई बात नहीं मैंने इस तरीके से बना ली फिर मैंने उसके नीचे फिर से एक बार बनाई तो मुझे लग रहा था कि यह केक बहुत थी बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा इसा लग रहा था पर आप आगे देखिए यह फ्रील हमारी बन गई है यहां पर थोड़ा टच हो गया था उसे भी कवर कर लिया है पर कोई बात नहीं अब ही जो गया था वह ही गया तो मैंने तो live में भी कवर कर लिया था नूर के 14 नंबर नॉजल से यहां पर मैं बॉडर कर रही हूं और बॉडर मैंने पिंग क्लर की क्रीम से कर ली थी अब पिंग कलर या वाइड कलर नजर नहीं आ रहा है वह ऐसा लग तो मैंने फिर उसी नोजल से केक बनाने के लिए याने डिजाइन बनाने के लिए वही जो क्रीम थी वह निकाल दी और उसमें पिंक में और थोड़ा सा एलो कलर आइड किया तो आप यहां पर देख सकते हैं इस तरीके से औरेंज या पीछ कलर के फ्लावर बनकर रेडी हो गय केसिक टीम बना ली है पॉइंट है उस पर हम इस तरीके से फ्लावर बनाएंगे यह देखिए मैं फ्लावर बना रही हूं और यहां पर फेसे मैंने थोड़ा सा पिंक कलर एड किया है तो यह औरेंज कलर का की फ्लावर हो रहे हैं यह देखिए यहां पर आज मेरा हाथ ही न कर लिए पर अब क्या करूए मुझे ना कुछ सही ही नहीं लग रहा था तो एक कमेंट और आ गया कि आप थोड़ा खाली-खाली लग रहा है कुछ कर रही हूं कुछ अभी तो यहां पर क्रीम भी खतं हो गही थी अब बची वी प्रिंग कलर की जो औरेंज कलर की क्रीम बची फिलावर के बाद वही थी मेरे पास तो मैंने तोड़ा सा ग्रीन कलर को अड़ किया चलो वले इसी से हम कलर बना कर देखेंगे यहां पर मैं लीफ तो वह भी नहीं मिल रहा था साथ ही साथ मैं पाइपिंग बैक जो थी नजदी खीटी फिर भी वह नहीं मिल रहे थे तो मैंने पॉलिथिन से एक कौन बना लिया है आप भी अगर बिगनर है और आपके पास बहुत ही कम सामान है तो प्लीज मेरे वीडियो को देखिए मैं यहां पर आप देख सकते हैं यह हमारी पाइपिंग बैक बनकर रेडि हो गई है मैंने इसे पीछे से नॉट लगा ली है और इसको वी कट डेकर इस तरीके से कट कर लिया है तो यहां पर मैंने इस इन कलर से इस तरीके से फ्लावर्स को लीफ को बनाया हर फ्लावर के बीच दो दो तीन तीन लीफ बनाएं तो यह हमारा जो केक है इतना प्यारा और खुबसूरत बंद कर रेडी हो गया कि कस्टमर भी खुश हो गया कि कस्टमर का वाट्सप पर बोईस मेसेज आया था उसकी मैंने स्क्रीन रेकॉर्डिंग यहां पर आपके साथ शेर करने की कोशिश क मैंने चार लगा ही लिए और फिर वह आ गई यह नहीं लगा नहीं में लगाना है यह में जा हुंद में यह सबनाद के बनाया है केक जादा हो गया यह हमारी कलती है तो हमें जब भी इस तरीकी केक का वेड बढ़ता है तो हमें उनसे कस्टमर से जितना पहले बताया है उतना ही पेक लेना है पर जब कस्टमर हमें खुद से और देते हैं कस्टमाइज केक करवाते हैं और उसमें अगर हमारा वेड बढ़ता है तो हमें उन्हें पहले ही बता देना है कि अगर इस केक का वेड बढ़ेगा तो उसके एक्स्ट्रा चार्जेस आपको पे करने होगे आपके साथ बहुत सारी डिटेलिंग यहां इस वीडियो में शेर की है अगर आपको थोड़ी सी भी वीडियो पसन आई है लाइक शेर और कमेंट करना ना भूले थैंक्स फूर रोचिंग अल्ला अफेज